हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो ब्लॉगिंग की शुरुआत मेरी लगभग सुबह के 10 बजे से हो रही है और आज बाहर का मौसम आप लोग देख लीजिएगा, बहुत मस्त हुआ है, बहुत अच्छी सी धूप खिली हुई है। और इस धूप में अगर आनंद लिया जाए तो किस चीज़ का, वो है संतरा। तो इस टाइम धूप में मतलब छत में जाना है और संतरा लेके जाना है और उसका खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। इसी सीज़न में तो संतरे आते हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है इस टाइम पे। और फ्रेंड्स बता दूँ, ठंडा आज इतना नहीं हो रहा है, मतलब हवा कम चल रही है तो ठीक ठाक ठंडा है। कभी-कभी तो इतना ठंडा पड़ जाता है कि मतलब मैं तो हीटर जला के रखती हूँ और हीटर से एक दो घंटा बाहर नहीं निकलूँगी बिल्कुल भी, है ना। तो आज थोड़ा ठीक है। तो आज मैं बता दूँ आप लोगों को, मेरे बच्चों का भी विंटर वेकेशन शुरू हो गया है। बच्चे मेरे छत में गए हुए हैं, नाश्ता नाश्ता करके वो धूप सेक रहे हैं और हस्बैंड साहब सात बजे मेरे ड्यूटी चले गए थे। तो अभी मैं घर में अकेली हूँ, तो मैंने सोचा आज मैं अपना किचन एकदम क्लीन कर देती हूँ। और क्योंकि जब हस्बैंड साहब और बच्चे घर में होते हैं ना, तो मम्मी ये बना, मम्मी वो बना, कुछ ना कुछ खाना बनता रहता है। तो आज चलिए, आज अपना किचन तो क्लीन करना ही बनता है भाई, रोज़ रोज़ नहीं चलेगा, है ना। थोड़ा भी गंदा हो जाता है तो अजीब सा लगता है। तो वैसे हम किचन को डेली डेली साफ़ करते हैं, बट कभी-कभी मतलब जो बर्तन हम यूज़ नहीं करते हैं उन बर्तनों की भी धुलाई करनी पड़ती है। वो ऐसे ही ऊपर रखे रहते हैं हम लोगों ने, लेकिन मैं आज मतलब एक दो हफ्ता बाद उनको भी निकाल रही हूँ और वो सारे बर्तन आज साफ़ कर रही हूँ। और मैंने सोचा, एक आइडिया मेरे दिमाग में आया कि अंदर तो किचन में बहुत पानी गिरेगा, ठीक है, तो बाहर में कुआँ है, कुएँ से पानी निकालूँगी और फटफट सारे बर्तन साफ कर लूँगी। तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा किस तरह से मैं कुएँ से पानी निकाल रही हूँ, बर्तन धुला रही हूँ। तो चलिए मेरे साथ।
तो फ्रेंड्स मैं आ चुकी हूँ कुआँ के पास, तो यहाँ से निकालूँगी मैं आज पानी। और यहाँ पे रखा हुआ है बाल्टी भी, बाल्टी पे रस्सा बंधा हुआ है, ठीक है। और ये जो ढक्कन है ना, इसमें बहुत हैवी ढक्कन है, इसको थोड़ा साइड कर देंगे। और जैसे ना जहाँ पे भी कुआँ हो उस वहाँ पे मतलब ढक्कन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें मतलब सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने पानी निकालना शुरू कर दिया है। और हमारी तरफ ना मैंने कभी भी मतलब ऐसे पानी रस्से से खींचना, मतलब इसमें बाल्टी मतलब कभी भी नहीं किया है। तो इधर ना मेरे को थोड़ा इंटरेस्टिंग लगता है कि हाँ यार कुछ नया, तो बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। और यहाँ पे मैंने क्या किया, बर्तन धुलाना शुरू किया। तो ये कुछ मेरे गैस के बर्तन भी हैं, कुछ चूल्हे के बर्तन हैं, मतलब आग के चूल्हे के बर्तन हैं, और कुछ मतलब जो हम यूज़ ही नहीं करते हैं, कुछ वो ऐसे भी बर्तन हैं, बहुत दिन से मतलब धुलाए नहीं थे वो दूसरे वाले बर्तन, तो उनको भी मैं साफ़ कर रही थी। तो मतलब आज तो मेरा मैक्सिमम एक घंटा लग गया था बर्तन धुलाते धुलाते। तो यहीं पे धूप आया हुआ था, तो मैंने कहा धूप में ही सुखा देती हूँ, अंदर क्या ही ले जाना है ना, अंदर तो बाद में लेके चल दूंगी। तो अभी मैं फटाफट जा रही हूँ अंदर, और अंदर का भी मेरा काम पड़ा हुआ है किचन का। किचन में मतलब आज मैंने साफ़ सफाई करनी है, टाइल्स थोड़ा गंदी हो रखी है, टाइल्स भी साफ़ करनी है। और अच्छा ही हुआ बर्तन मैंने बाहर धुला दिया क्योंकि किचन एकदम खाली पड़ा हुआ है तो फटाफट गैस को भी साफ़ करना है और टाइल्स भी ये साफ़ करनी है और ये सारा आज एकदम क्लीन कर दूँगी और अच्छा लगता है जब आप मतलब किचन की साफ़ सफ़ाई करते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया यार, किचन में पहुँच के कि मैं गैस को साफ़ करने बैठी क्योंकि हम चाय, कभी मेरा चाय गिर जाता है, कभी दूध गिर जाता है, हो ही जाती हूँ। कभी कभी तो ऐसा होता है दूध रखती हूँ चूल्हे में और भूल जाती हूँ, पता है तो कितना बार तो मेरा दूध गिर जाता है, कभी चाय ही गिर जाती है तो वैसे में क्या होता है, चूल्हा बहुत गंदा हो जाता है। और अभी मैंने ये अलमारी साफ़ साफ़ करने बैठी क्योंकि इसमें क्या होता है, हम तड़का मारते हैं ना जैसे तो वो तेल का छींटा छूटा चला जाता है तो वो भी एकदम से काला पड़ जाता है ना। तो रोज़ साफ़ करने से क्या होता है कि वो छींटे जो है वो जम, जमते नहीं है, इसलिए रोज़ साफ़ करना चाहिए। और अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्वा गार्ड को भी साफ़ कर रही, आरओ को भी साफ़ कर रही हूँ। मैंने कहा यार ये इसमें भी थोड़ा तेल के छींटे छूटे ऐसे जा रहे थे तो ये, ये भी क्लीन हो जाएगा। तो अच्छा लगता है घर का साफ़ सफ़ाई करना भी और कभी कभी तो मतलब मन करता है तो मैं सारा काम कर ही लेती हूँ। कल तो मेरे को पूरा मतलब अच्छा लग रहा था, मैंने कहा यार पूरा आज तो मैंने पूरा साफ़ सफ़ाई करना ही है। कल कल भी मेरा पूरा दिन ऐसे ही गया, पूरा साफ़ सफ़ाई में गया, आज का दिन भी मेरा पूरा साफ़ सफ़ाई में जाएगा। और अभी मैं यहाँ पे जो बर्तनों की अलमारी होती है ना, ये प्लेट व्लेट रखने की, ये सारा साफ़ कर दूँगी क्योंकि इसमें भी थोड़ा सा ना वो आ रहा था क्या, पीला पीलापन आ रहा था, तो मैंने कहा यार इससे ना मेरे को निरमा पानी से धुलाना चाहिए। तब तक देखा कि यहाँ पे ये करंट का बोल्ट भी था, बाप रे यार थोड़ा सा बच गया ना, नहीं तो पानी जाता तो क्या ही हो जाता है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले मेरा जो पानी ऊपर से मैंने गैस गूस धुलाया वो सारा नीचे गिर गया था, तो मैंने कहा यार फर्श भी साफ़ कर लेती हूँ। तो अभी सिलेंडर भी जब मैं, जब मेरा मन करता है ना तो मैं बहुत सारा काम करती हूँ, जब मेरा मन नहीं करता तो मेरा कुछ दिन तक काम ऐसे ही पड़ा रहता है। तो आज मेरा बहुत अच्छा मतलब मन कर रहा था, कभी कभी हो जाता है ना मन काम करने का, तो बहुत का मन कर रहा था, तो आज सिलेंडर सिलेंडर से लेके ए टू जेड काम किया। और अभी मैंने जो बर्तन बाहर में रखे हुए थे तो प्रियांशु को बोला प्रियांशु लेके आ जा फटाफट, तो प्रियांशु वो बर्तनों को लेके आया और मैं अलमारी में लगाने बैठी। फटाफट मैंने अलमारी में बर्तन बर्तन सजा सुजा दिए और ये मेरा किचन तैयार हो चुका है बहुत अच्छे से। और मैंने ये बर्तन इस तरह से साइजिंग लगा दिए हैं, आप लोग भी देख लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि
तो फ्रेंड्स लगभग टाइम हो गया है ढाई, ठीक है, ढाई बज चुका है और मैं दस बजे से लगी हुई हूँ। तो आज मैंने ना किचन को एकदम क्लीन किया हुआ है और बहुत अच्छे से मेरा किचन चमक गया है। और कहते हैं ना गृहिणी, जो गृहिणी होती है सबसे पहले वो अपना किचन ही देखती है कि किचन मेरा कितना साफ़ है। तो अभी ना किचन में एकदम साइजिंग हो गई है और बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका है मेरा किचन। और आज मैं बहुत लेट हो गई हूँ, अभी नहाई भी नहीं हूँ, ढाई बज चुका है और हस्बैंड साहब भी ड्यूटी से आने वाले हैं और उनको टाइम पे खाना भी खिलाना होता है। बच्चे तो चलो छुट्टी पे हैं तो फटाफट खाना बना लेती हूँ और अभी मैं आगे का ब्लॉग नहीं बना पाऊँगी क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया है। तो मिलती हूँ मैं ऐसी मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहें। Bye bye.